सभी साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CRPF constable technical and tradesman की भर्ती के बारे में और इस वीडियो में हम बात करेंगे इसकी रिजल्ट डेट के बारे में, क्योंकि अब तक ये था कि कब रिजल्ट आ जाएगा, कब रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन अभी की जो सिचुएशन है उसे देख के ये हो चुका है कि इसका रिजल्ट कभी जारी होगा भी या नहीं होगा, क्योंकि जितना ज्यादा इसमें डिले हो रहा है बच्चों का इतना ही पेशेंस यहाँ पे चेक हो रहा है और हर बच्चा डिमोटिवेट हो रहा है इस भर्ती को लेके। लेकिन मैं आप सभी को कुछ बहुत ही इंफॉर्मेटिव जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। अगर आप CRPF constable technical and tradesman की इस भर्ती को लेकर सीरियस हैं और अगर आपको इसमें सिलेक्शन चाहिए तो मैं आप सभी से एक ही चीज कहूंगा कि पूरी जानकारी को एकदम स्पष्ट तरीके से समझ लेना और सुन लेना, ये आपके बहुत ही जरूरी चीज है आप सभी के लिए। साथ ही में रिजल्ट के बारे में और आपको हर एक चीज इस भर्ती के बारे में क्लियर हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें तो आप सभी को पता है कि इस वैकेंसी को लेकर अगर आप देखेंगे तो हर बार कुछ ना कुछ ये लगता है कि अब रिजल्ट आ जाएगा, अब रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन इसका रिजल्ट नहीं आ रहा है। इससे पहले आप सभी को पता है कि इससे पहले एचसीएम वाली भर्ती की वजह से इसका रिजल्ट डिले हो रहा था, लेकिन मैं आप सभी को एक चीज क्लियर कर दे रहा हूं, ये 110% कंफर्म है और इसमें 1% भी गुंजाइश नहीं है कि इसका जो रिजल्ट है वो एकदम रेडी है, बन के तैयार है, सारी चीजें ठीक है। लेकिन पहले जो डिले होना था वो एचसीएम की वजह से डिले हुआ और अभी जो डिले हो रहा है वो भी आप सभी को शायद रीजन पता होगा कि आप सभी का जो पैरामेडिकल वाली भर्ती है उसे टॉप प्रायोरिटी पर लेने की वजह से कहीं ना कहीं ये डिले हो गया है, क्योंकि पैरामेडिकल वाली भर्ती आपकी इस वाली भर्ती या की जो टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन वाली भर्ती है, इससे पहले वाली भर्ती है 2020-21 वाली भर्ती है, इसी की वजह से पैरामेडिकल वाली भर्ती को पहले टॉप प्रायोरिटी पर लिया गया। अब यहाँ पे आपको कुछ चीजें हैं जो कि आपको समझनी है, अगर आपने इन चीजों पर ध्यान नहीं दिया तो आप ये समझ लो कि अन्य भर्तियों की तरह आपको इस भर्ती में भी कुछ नहीं मिलने वाला है। लेकिन मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि जो बच्चा सीरियस है, भले उसे कहीं पे भी सफलता मिली हो या ना मिली हो, मिलने वाली हो या ना मिलने वाली हो, लेकिन इस भर्ती में उसे नौकरी जरूर मिल सकती है। आपको कुछ चीजें हैं जो कि प्रैक्टिकल तौर पे यहाँ पे समझनी होंगी। देखो सबसे पहले यहाँ पे एक चीज आप समझ लो, दुनिया में जन्म लेने से लेकर मरने तक हर समय आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा और हर जगह आपको पेशेंस दिखाना पड़ेगा। कोई भी भर्ती ऐसा नहीं है कि हमारे कहने से कंप्लीट हो जाए कि हम कहें तो रिजल्ट आ जाए, हम कहें तो ज्वाइनिंग हो जाए। ऐसा अगर होता तो फिर तो दुनिया में नौकरी की कोई वैल्यू नहीं होती। यहाँ पे सबसे जरूरी होता है, और खास करके अगर आप पुलिस एंड फौज की भर्ती देख भी रहे हैं तो अगर आप में पेशेंस नहीं है तो आपको नौकरी के बाद भी दिक्कत होने वाली है। तो सबसे मेन चीज है आपका पेशेंस, तो यहाँ पे पेशेंस आपकी में होना ही चाहिए। अब यहाँ पे एक चीज समझो कि देखो आप सभी ने अगर सीआरपीएफ की रिक्रूटमेंट वेबसाइट पे अगर विजिट किया होगा तो आप सभी को बताया कि यहाँ पे पैरामेडिकल स्टाफ जो 2020 वाली भर्ती थी इसका रिजल्ट जारी कर दिया है। इसमें जो आपकी टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल की जो पोस्ट थी उसका रिजल्ट आ चुका है और इसके लिए नोटिस भी यहाँ पे जारी हो चुका है। और अगर हम बात करें तो ये सात फरवरी की बात है और सात फरवरी को एक और नोटिस यहाँ पे जारी किया था पैरामेडिकल वाली भर्ती को लेकर इंपॉर्टेंट नोटिस। ये आपके समझने की जरूरत थी क्योंकि बहुत सारे बच्चे करके आ रहे हैं, जो आपके लिए जरूरी चीजें होती है वहां आपका ध्यान जाता ही नहीं है। अब यहाँ पे आप देखो कि जो रिजल्ट जारी हुआ था इसमें जो जो आपकी पोस्ट थी वो आप देख लो, कुछ टेक्निकल थी कुछ नॉन टेक्निकल पोस्ट थी, तो उन सभी का रिजल्ट यहाँ पे जारी हो गया। अब जारी होने के बाद आप यहाँ पे एक चीज देखेंगे कि केवल इसका जैसे रिटन एग्जामिनेशन हुआ था और रिटन एग्जामिनेशन होने के बाद डायरेक्टली इसका रिजल्ट आ गया। रिजल्ट आने के बाद अगर आप देखेंगे तो इन्होंने डायरेक्टली क्या बोला हुआ है आप समझिए यहाँ पे कि next stage of the subject recruitment process, skill test number one, skill test number second, document verification and the detail medical examination and the review medical examination। यानी कि जो चीज अप्लाई हुई थी आपकी एचसीएम वाली भर्ती पर, सेम वही चीज यहाँ पे पैरामेडिकल वाली भर्ती पर भी अप्लाई हो गई कि 21 फरवरी से आपकी ये जो सारी चीजें वो कंडक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगी, जिसमें चार फेज अभी बची हुई हैं। आप समझो कि यहाँ पे स्किल टेस्ट भी होना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होना है, डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन भी होना है और कोई बच्चा फेल हो जाता है तो उसका री मेडिकल एग्जामिनेशन भी होना है। आप सभी को पता है कि सीआरपीएफ एचसीएम वाली भर्ती का भी सेम प्रोसेस उन्होंने किया था। रिटन एग्जामिनेशन आने के बाद पीएसटी भी करवा दिया, स्किल टेस्ट भी करवा दिया, डी डीबी भी करवा दिया और मेडिकल भी और आरएमई भी यानी रीमेडिकल भी, सारी चीजें एक साथ करवाई। इसकी वजह से वहां पे अगर आपने देखी होंगी तो आप सभी को पता होगा कि चार चार लिस्ट वहां पे जारी हुई एचसीएम वाली भर्ती को लेके, क्योंकि बच्चे पूरे हो ही नहीं पा रहे थे। और मैं आप सभी को गारंटी के साथ कह रहा हूं कि ट्रेड्समैन वाली भर्ती की जितनी वैकेंसी है वो किसी भी फोर्स में अगर आप देखेंगे तो ट्रेड्समैन के लिए कभी भी इतनी वैकेंसी नहीं निकाली गई है। और जब इसका रिजल्ट जारी होगा तो यही चीजें होने वाली हैं कि वहां पे आप सभी से ये सारी चीजें एक साथ कंडक्ट करवा ली जाएंगी कि जो भी आपके स्टेज बचे हुए हैं वो सभी स्टेज एक साथ से आपके कंप्लीट होंगे। और सभी स्टेज के लिए जब पूरा प्रोसेस एक साथ आपका स्टार्ट होगा, जैसे कि आप सभी मान लो कि अभी आपका यहाँ पे क्या है कि अगर आप यहाँ पे देखें तो आपका देखो यहाँ पे फिजिकल भी आप सभी का बचा हुआ है, फिजिकल भी आप सभी का एक साथ ही यहाँ पे बुला लिया जाएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे स्किल टेस्ट, यानी स्किल टेस्ट का मतलब है कि जो आपका ट्रेड टेस्ट होता है वो ट्रेड टेस्ट भी आप सभी का करवा लिया जाएगा। आपका डीबी भी यहाँ पे होगा, डीएमई भी आप सभी का एक साथ ही होगा और आरएमए भी। अब आप इतना समझ लो कि इतने सारे स्टेज के लिए केवल एक स्टेज के बाद तुरंत से ये सभी स्टेज करवाई जाएंगी, तो कितने बच्चे ऐसे होंगे जो कि आज की स्थिति में तैयार होंगे। यानी कि आप ऐसे एक बार एज्यूम करके देखो कि आज से पंद्रह दिन बाद इसका रिजल्ट जारी होता है और पंद्रह दिन बाद रिजल्ट जारी होने के बाद दस दिन बाद आपको बोला जाता है कि फिजिकल स्किल टेस्ट यानी trade test, document verification, DME, RME, ये सारा प्रोसेस आपको एक ही दिन आना है और लगातार आप सभी का कंटिन्यू करवाया जाएगा। तो आप यकीन मानिए कि जितने बच्चों को ये क्वालिफाई करेंगे 80 परसेंट कम से कम बच्चे डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, मैं तो कहूंगा, और ज्यादा ही बच्चे यहाँ पे डिस्क्वालीफाई होंगे। तो अगर आपको CRPF constable technical and tradesman में नौकरी चाहिए तो ये भर्ती आपको नौकरी देकर जाएगी, लेकिन आपको इसके प्रति सीरियस रहना पड़ेगा। आपने जिस ट्रेड के लिए भी अप्लाई किया है उस ट्रेड की सबसे मेन चीज है कि यहाँ पे ट्रेड टेस्ट की आप तैयारी करके रखो, क्योंकि बच्चों के दिमाग में सिर्फ एक ही चीज चल रही है कि कट ऑफ कितनी जाएगी। आप चीजों को समझ नहीं रहे हैं कि चीजें जब से इन्होंने ये चीजें बदली है ना, आप हर भर्ती में देख लो, अभी की रिसेंटली जितनी भर्तियां कंप्लीट हो रही हैं उनमें कहीं ना कहीं कट ऑफ आपको कम देखने के लिए मिल रही है। हो क्या रहा है कि सडनली एक साथ पूरा प्रोसेस कंप्लीट करवा देते हैं एक स्टेज के तुरंत बाद, और बच्चा इतनी जल्दी मेंटली प्रिपेयर नहीं हो पाता, ना फिजिकली तैयार हो पाता। रीजन क्या है कि हर किसी का ये रहता है कि एक स्टेज का रिजल्ट आएगा, एक स्टेज का रिजल्ट आने के बाद जब दूसरे स्टेज की तैयारी की जाएगी, और ये इतना समय दे ही नहीं रहे हैं। और यही चीजें आप सभी के साथ CRPF टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन की भर्ती में भी होने वाली हैं। तो सबसे पहली चीज के जो अगर आपके दिमाग में कट ऑफ का कीड़ा चल रहा है वो अपने माइंड से निकाल लो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी ट्रेड ऐसी भी हैं जिनकी कट ऑफ पहले से ही बहुत कम जाती है, और कम जाने के साथ साथ ऊपर से इस तरीके से प्रोसेस करवाएंगे तो आ, सीधी सी बात है कि आपकी जो कट ऑफ होगी और भी कम जाएगी। तो कट ऑफ की तरफ तो आपका फोकस होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। और मैं आप सभी को एक ही चीज कहूंगा कि मिनिमम मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स अगर आप लेके आ रहे हैं तो आप ये समझो कि आपको अपने एग्जामिनेशन की तैयारी करनी चाहिए और आप आराम से यहाँ पे नौकरी ले सकते हैं। रही बात रिजल्ट की कि कब तक रिजल्ट जारी होगा, तो देखो पैरामेडिकल वाली जब तक भर्ती का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक तो आपका रिजल्ट जारी नहीं होगा, क्योंकि ये पहले पैरामेडिकल वाली जो भर्ती है इसे पूरी तरह से निपटा देंगे। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि देखो बहुत सारे बच्चों को ये भी है कि लोकसभा इलेक्शन स्टार्ट हो जाएंगे तो फिर भर्ती नहीं होगी। ये ऑन गोइंग भर्ती है, यानी जो भर्ती प्रक्रिया पहले से प्रचलित है उनमें कोई बाधा नहीं आती है, तो ये उस भर्ती को चला सकते हैं, कोई दिक्कत कोई आपत्ति नहीं है। बस नई भर्ती लोकसभा इलेक्शन यानी आचार संहिता जब लग जाती है तो नई भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज नहीं होता है, लेकिन किसी भर्ती का एक बार अगर प्रोसेस स्टार्ट हो गया तो फिर उस भर्ती में कोई आपत्ति नहीं आती है। इसलिए आप ये मानो कि ये इलेक्शन टाइम में भी आपका प्रोसेस कंप्लीट करवा सकते हैं अगर इनके पास भर्ती की भर्ती बोर्ड के पास पूरी सफिशिएंट व्यवस्था रहती है तो। तो मैं आप सभी को एक ही चीज कहूंगा कि आपका फिजिकल हो गया, स्किल टेस्ट हो गया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया, जो भी चीजें हैं वो तैयार करके रखो अगर आपको इस वाली भर्ती में नौकरी चाहिए तो। और मैं फिर कह रहा हूं कि ये भर्ती आपको नौकरी देके जाएगी। आप में से हजारों बच्चे ऐसे होंगे जो मैं कमेंट करके बोलेंगे कि भाई आपके कहने से मान लिया तो बहुत फायदा हो गया। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम्पल दे रहा हूं। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में बहुत सारे बच्चे मिलते हैं तो कहते हैं कि अगर आपकी बात मान लेते तो आज दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में भर्ती होते। तो यही हाल होता है कि जब पछताए क्या हो, जब चिड़िया चुग गई खेत, तो वो वाली चीज है कि उन चीजों का मलाल बाद में अगर आप करेंगे तो उससे कुछ होने वाला नहीं है। सेम इसी तरीके से सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में मैंने बोला था, सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में बोला था, लेकिन बच्चे हैं कि तब जागते हैं कि जब कुछ बचता नहीं है। तो आज अगर आप जाग गए तो नौकरी इस भर्ती में मिल जाएगी। और मैं आपको इतना कह रहा हूं कि डिले हो रहा है, सिर्फ इसी में डिले हो रहा है, बाकी का कुछ भी डिले नहीं होगा। जिस दिन आपका रिजल्ट जारी हो गया उस दिन ये समझ लेना कि उससे 10 से 15 दिन के अंदर आपका पूरा प्रोसेस निपटा के खत्म कर देंगे।
आपको पता भी नहीं चलेगा कि कौन से समय में और कब कब ये भर्ती पूरी कंप्लीट हो गई। बहुत सारे बच्चे तो ऐसे होंगे उन्हें पता भी नहीं चल पाएगा कि रिजल्ट जारी हो गया और भर्ती प्रक्रिया खत्म हो गई। तो इसीलिए मैं आप सभी को कह रहा हूं कि जाग जाओ, कट ऑफ के चक्कर में मत रहो, फिजिकल वगैरह जो भी स्टेज बाकी है उन सभी की तैयारी कर लो। उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट रही होगी। आप सभी से हाथ जोड़ के निवेदन है कि वीडियो को सभी के साथ शेयर जरूर कर देना और सबसे मेन चीज, कोई भी अपडेट आएगा आप सभी रेगुलर कनेक्टेड रहना ताकि तुरंत से आप सभी को पता चल जाए, क्योंकि इतना समय आप सभी को वैसे ही नहीं मिलने वाला। तो इसके लिए आप टेलीग्राम से भी कनेक्ट हो जाना, जिसका लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया। बहुत सारे बच्चों को हो सकता है कि वीडियो यूजफुल ना लगे और जिन्हें यूजफुल नहीं लग रही, मैं अच्छे से जानता हूं कि पहले भी उन्हें नौकरी नहीं मिली है, आज भी नहीं मिल रही और कल भी उन्हें भटकना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप सीरियस नहीं होंगे तब तक नौकरी नहीं मिलेगी। क्योंकि आपसे पहले बहुत सारे बच्चे ऐसे सीरियस बच्चे हैं जो बहुत अच्छे तरीके से तैयारी में लग रहे हैं। तो भाई आज के टाइम में सीरियस बच्चे को ही नौकरी मिल पा रही है, अगर आप सीरियस नहीं है तो फिर तो भूल ही जाओ। उम्मीद करता हूं चीजें स्पष्ट हो गई होंगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।